मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है आज हम सीखिए ङे इस desp को आप किसी भी प्रो या सक्ते हैं यह 210 को आप किसी भी प्रोजेक्ट को सकते हैं यह इस तरह से बनके आता है यह और फूर। इसका इस तरह से दिखता है आईए सीखते हैं चार स्लाई हमने दो उल्टा एक सीधा करके कम्प्रीट करनी है यहाँ पर मैं दो स्लाई बना चुकी हूँ अब तीसी रो में आता है तीसी रो भी हम पहला वाला फंदा उल्टा बना लेंगे फिर एक फंदा सीधा दो फंदा उल्टा यह हमारी तीसी रो है दो फंदा उल्टा एक फंदा सीधा दो फंदा उल्टा एक फंदा सीधा करके यह हम तीसी रो भी कम्प्रीट कर लेंगे इस तरह से चार रो हमने कम्प्रीट करनी है तीसी रो हमारी यह कम्प्रीट हो चुकी है दो रो में पहले सीधा बना चुकी थी अब चौंथी रो में आते हैं पहला फंद हम सीधा बना लेंगे उल्टे फंदे को हम उल्टा बना लेंगे जो फंदा जैसा दिखता है चौंथी रो में हम बना लेंगे बना लेंगे और सीधे में सीधा बना लेंगे एक फंदा उल्टा बैक सेट से दो फंदे सीधे एक फंदा उल्टा दो फंदा सीधा करके हम यह वल्द स्लाइवी चौथी रो भी हम कम्प्रीट कर लेंगे चार रो हमारी कम्प्रीट हो चुकी है चार रो तक हमने रिपीट करना है अब पांची रो में आते हैं पांची रो में पहला वाला फंदा हम उल्टा बना लेंगे दागा को आगे के तरह रखेंगे अब इधर से हमने इधर से यह जो सीधा वाला फंदा है इसको छोड़ देंगे दो फंदे उल्टा और यह एक फंदा जो सीधा इससे हम इस वाले होल्ड में हम अधागा लेंगे इधर से लेके इधर हम इस तरह से दागा लेके इसको हम यह जो सीधा वाला फंदा है इसके सार लेके इसको हम बना लेंगे इस तरह से ऐस ताहिए इस तरह से बना लेंगे दो फंदा उल्टा बनाएंगे एक दो धागा को आगे की तरह रखेंगे अब अब यह सीधा है एक सिसमें एकbra़ वो तीर चार चॉंति हूल में इसमें इस तरह से धागा लेना है इस तरह से धागा लेके जो इस सीधा फंदा है इसके सांथ इसको हम लेके बना लेंगे इस तरह से फिर दो फंदा उल्टा एक दो फिर यहां चोथी होड से इस तरह से धागा लेंगे और यह सीधा फंदा है इसके सांथ लेके इसको दो का एक कर लेंगे इस तरह से दो का एक कर लेंगे दो फंदा उल्टा एक दो इस तरह से लेके यह सीधा फंदा है इसके सांथ लेके दो फंदे का एक फंदा बना लेंगे इस तरह से दो फंदा उल्टा बनाएंगे एक दो यहां भी हमें चौथे होल से एक दो तीन चार इधा से हमने इस तरह से धागा लेके पहला सीधा फंदा है सीधे फंदे के सांथ लेके इसको हम बना लेंगे दो फंदा उल्टा एक फंदा सीधा है साइट वाला फंदा हम उल्टा बना लेंगे अब उल्टी स्लाइम है जो फंदा जैसा दिखता है उसको हम ऐसी बना लेंगे इस सीधा फंदा दिखर इससी बना लेंगे इसको हम उल्टा बना लेंगे दागा आगे रखेंगे दो फंदा सीधा एक फंदा उल्टा दो फंदा सीधा एक दो एक फंदा उल्टा इस तरह हम ये रोबी पूरी कम्प्लीट कर लेंगे ये रोबी हमारी कम्प्लीट हो चुकी है अच्छा स्लाइटा में भी रिपीट करेंगे जो हमने नीके बनाया वा था एक फंदा ये उल्टा है तो इसको हम उल्टे बना लेंगे ये सीधा है इसको हम सीधा बना लेंगे उल्टे में उल्टा बना लेंगे और सीधे में सीधा बना लेंगे 4 लाई तक, 2 फंदा उल्टा, 1 फंदा सीधा, 2 फंदा उल्टा, 1 फंदा सीधा, 4 लाई तक हम ये रिपीट करेंगे इतो सी रो हमारी दूसरी रो भी हमारी कम्टिट हो चुकी है चार दूसरी रो हमारी कम्टिट हो चकी है, तीसरी रो चार रो तक हमने दो उल्टा और एक सीधा बनाना है, पांच ही रो में डिजैन बनाएंगे 21 रो भी हमारी कम्टिट हो चुकी है चार दूसरी रो उल्टी सलाइमे दो फंदे सीधा बनाएंगे और एक सीधा बनाएंगे बैक सेट दो फंदा सीधा एक फंदा उल्टा दो फंदा सेलता एक फंदा ओल्टा चौकी रो भी हमारी कम्प्टीट हो चुकी है पांच वी रों में हम डिजैन बनाएंगे अब पहली रों में हमने इदर से इधर को डिजैन बनाया था अब हम इधर से इधर को डिजैन बनाएंगे एक फंदा सीधा इसको सिधा बना लेंगे दो फंदा फुल्टा पहले हम इनको बना लेंगे धागा को आगे की तरव रखेंगे अब यह होल से दिख रहे चोथा है इस होल से हमने धागा लेना इस तरह से इस तरह से धागा लेके इस पार हम इसको इधर से तो इस सीधे फंदे में मिलाके दो फंदे का एक फंदा बना लेंगे इस तरह से दो फंदा उल्टा बनाएंगे एक दो फंदा उल्टा बनाएं धागा को आगे की तरव रखेंगे अब इधर से यह आप दिख रहे हैं होल इस होल से हमने धागा लेना है कि इस इस से धागा लेके जो सीधा फंदा दिख रहा है है इस सीधे फंदे में इसको मिलाके दो का एक कर लेंगे इस तरह से आएगा है फिर दो फंदे उल्टा बनाएंगे इधर से यह दिख रहा है इधर से हम दागा लेंगे इस तरह से दागा लेंगे और जो सीधा फंदा दिख रहा है इस सीधे फंदे के सार लेखे इसको बना लेंगे इस तरह से इस तरह से बना लेंगे दो फंदे पैले उल्टे बना लेंगे इस होल से इस सीधे फंदे के साथ लेके इसको दो का एक कर लेंगे इसका इस तरह से दो फंदे पैले उल्टा बना लेंगे एक दो तहागा को आगे की तरह रखेंगे अब इधर से लेना है और यहां जो सीधा फंदा दिख रहा है इस सीधे फंदे के साथ लेके इसका दो का एक बना लेंगे इस तरह से साइट वाला फंदा हम उल्टा बना लेंगे जो फंदा जैसा दिखता है उसको हम ऐसी बना लेंगे सीधे में सीधा बना लेंगे और उल्टे में हम उल्टा बना लेंगे दो फंदा सीधा एक दो एक खंदा उल्टा दो फंदा सीधा करके हम बैक सेट कम्प्लीट कर लेंगे इस लाइवी हम कम्प्लीट कर लेंगे यह रोबी हमारी कम्प्लीट हो चुकी है इस तरह से बन गाता फ्रेंस इसमें यह ध्यान रखे एक बार हम दागा ऐसे लेंगे और एक बार हमने इस तरह से लेना है इस तरह से बन के आए गई आप किसी भी प्रोजेक्ट में इसको अपलाई कर सकते हैं बन के भी है खुपसरत लगता है यह आप देख सकते हैं इसको इस तरह से बन के आता फ्रेंस से थेंक यू फिर मिलते एक नहीं वीडियो के साथ